1707 में औरंगज़ेब की मृत्यु हुई थी और 1824 में सीमेंट बना था।
हम्म।
इसका मतलब है कि वो फवारा है और ठोस पत्थर का
हिंदू पक्ष कह रहा है कि बाबा मिल गए आप कह रहे हैं फुब्बारा है।
नहीं है।
Gyanvapi मस्जिद मुद्दा नहीं है।
सवाल पूछो। अरे सवाल सुनो तो।
Gyanvapi मस्जिद मुद्दा नहीं है। आपसे सवाल पूछो मुद्दा है या नहीं है?
ठीक है। Gyanavapi मस्जिद में जो फवारा मिला, अरे सुन तो लो मैं क्या करूँ।
मुद्दा है या नहीं? मतलब आप पुष्टि करते हैं वो फुब्बारा है।
अरे अरे मैं क्या पूछ रहा हूँ, सुन तो लो।
हाँ हाँ बताइए।
किस चीज़ का बना हुआ है वो, किस चीज़ का बना है?
हाँ।
फिर मैं पूछा, फिर वही बात, सवाल पूछा।
आपसे सवाल पूछा और आप ऐसी बात कर रहे हैं।
आप लोग, आप लोग सरकार की दलाली में ये भूल गए कि प्रधानमंत्री ने तेरह बार पेट्रोलियम पदार्थों के दाम बढ़ाए और पांच बार कम कर दिया।
आपसे सवाल पूछा है। तो आप भी याद रखें कि पेट्रोल के दाम कम हो चुके हैं।
अभी मैं पांच थप्पड़ आपको कह- सुनो, पांच थप्पड़ कोई आपको मारे, एक बार कहे कि जी गलती हो गया।
सब्सिडी भी मिल रही है। पत्रकार से आप ऐसे बात कर रहे हैं। पत्रकार से ऐसे बात कर रहे हैं आप।
आप लोग पत्रकार नहीं, आप लोग देश के आतंकवादी हो। आतंकवादी एक जगह बम फोड़ सकता।
अच्छा आपसे सवाल पूछो तो आतंकवादी हो।
बिल्कुल आप चाइना पर सवाल पूछो प्रधानमंत्री से, नहीं पूछते। चाइना ने पुल बना लिया। आप सवाल नहीं पूछते प्रधानमंत्री से कि भूखमरी के इंडेक्स में भारत का स्थान कहाँ है, आप सवाल नहीं पूछते।
अरे मंदिर तो बन रहा है ना सर, मंदिर तो बन रहा है।
हैं? भीख मांगोगे वहां कि घंटा बजाओगे?
हाँ। बाबा मिल गए हैं।
अरे भैया बाबा मिल गए,
हाँ।
हम्म।
कैलाश मानसरोवर आ गया हिंदुस्तान में।
अब Gyanvapi मस्जिद में बाबा मिले हैं।
अरे भैया सुन तो लो, कभी अपने पापा ते बोलता था कि राजा बाज बहादुर के नेतृत्व में जब कैलाश पर्वत का जो एरिया है मानसरोवर का जीत लिया गया, तो हिंदुओं के जो सबसे बड़े आराध्य शिव हम सब के दिल में बसते हैं, आपके दिल में, इनके दिल में, उनके दिल में, सबके दिल में बसते हैं।
बता रहे हैं आपको।
तो वो शिव कहाँ विराजमान है? वो शिव कैलाश पर्वत पर हैं और वो कैलाश पर्वत चाइना के कब्जे में है। कब ये भाजपा आरएसएस के अंडोले लाठी भाला लेकर चड्डी वाले वहां तक जाएंगे, ये पूछो तो बाबा, बाबा मिल जाएंगे।
अच्छा। अब
लोगों ने वोट दिया अच्छे दिन के नाम पर। कहाँ है अच्छे दिन?
तो अच्छे दिन तो आ गए ना।
लोग आ गए, ये अच्छे दिन है।
अब बजट इतना अच्छा पास हुआ है तो लोग कह रहे हैं अच्छे दिन आ गए।
अरे तो पहन लो पैरों में पैजाम, घाघरा चोली पहन के वहीं डांस करो, ठुमका लगाओ भाजपा कार्यालय के सामने। अरे उज्ज्वला योजना में जो सिलेंडर बांटे गए उसके 20% भी रिफिलिंग हो रहा है क्या? फिर रही बात अच्छे दिन, अच्छे दिन, अरे हमारा वही पुराना अच्छे दिन लौटा दो ना जिसमें चार सौ रुपये में सिलेंडर मिल रही थी।
सब्सिडी स्टार्ट हो दो सौ रुपए दे दो सौ रुपए।
अरे सुनने रहे बेशर्मो, सुन तो लो, चार सौ रुपये दो हज़ार चौदह में जो सिलेंडर मिल रहा था, हमें वही खराब दिन ला दो, हमें मोदी जी का ये अच्छा दिन नहीं चाहिए। हाथ जोड़कर विनती है, इनको बोलिए अपने अच्छे दिन वापिस ले लें। हमारा वही दिन चाहिए जब इकहत्तर रुपये का पेट्रोल और पचपन रुपये उनचास पैसे का डीजल, चार सौ रुपये से कम की सिलेंडर मिल रही थी, हमको वो चाहिए भारत।
हाँ।
जो लोग विरोधी है वही सबसे पहले पाँच किलो अनाज के लाइन में मिलता है।
हो गया?
आप जैसे लोग।
हम्म हमने राशन लिया। अगर एक बाप की औलाद हो, यह साबित करो कि मैंने सरकार का दिया हुआ एक कन भी लिया होगा, मैं फांसी के फंदे पर झूलने के लिए तैयार हूँ।
अरे 1200 किलोमीटर आपका गाँव है वहाँ जाके देखा
नहीं तो तुम जैसे आतंकवादी भरवे दल्ले दलालों ने देश को गुमराह किया है। तुम जैसे दलालों ने। मैंने नहीं लिया सरकार का एक पैसा भी। बीस लाख हज़ार करोड़ रुपए का पैकेज था कोरोना राहत के नाम पर। बीस रुपया मिला क्या? दलाली करने चले हो मुजरा गाने।
ये बोलिए ना मिला नहीं ये मत बोलिए लिया नहीं ये बोलिए मिला नहीं।
ऐसा मुँह का बवासीर है। अरे जो हराम का खाता है वो भाजपा का गुण गाता है।
नहीं मिला तो क्यों बोल रहे हैं?
ये साफ़ साफ़ तुम्हारे चेहरे से नज़र आता है कि तुम हराम खोर हो, हराम के खाने वाले लोग हो सुभाष चंद्रा की तरह। इसलिए तुम्हें भाजपा में अच्छाई दिखती है।
बेरोजगारी है कहाँ?
महँगाई आज तक आज हैं?
बेरोजगारी है कहाँ? बेरोजगारी कहाँ है?
अंधे हो।
रोड पे कोई नहीं आप देखा कहीं प्रदर्शन होते हुए?
अरे मोदियाबिंद की बीमारी है। अरे फिर मैं पूछ रहा हूँ, घर में आपके पापा की चड्डी फटी पड़ी है, हैं? वो सोच रहे दो किलो राशन कहाँ से लाऊं? आयदत मोदी आयदत मोदी ही।
आपको दूसरे का पापा का चड्डी दिखता है।
आप राशन नहीं लेते?
दूसरे का पापा का चड्डी देखने जाते हैं।
आप राशन नहीं लेते?
सुन लो, सुन तो सुन तो लो, सुन तो लो।
राशन तो आप भी लेते होंगे। हाँ।
अब बोलोगे और कुछ बोलोगे?
सुन तो रहे हैं? नहीं हो गया।
राशन आपके पापा ने अपने पैतृक संपत्ति बेच कर दी है क्या?
तो आप भी अखिलेश की बात कर रहे हो।
अरे सुन रहे हो ना, सुनने रहे। ये मशरूम की सब्ज़ी किसके पैसे से खा रहे?
आप भी अखिलेश यादव की जुबानी।
अरे भैया, इतने बेशरम मत बनो, वो दिन दूर नहीं कि श्रीलंका के में जैसे हुआ ना पत्रकारों की तीन दवाई, लात जुत्ता और पिटाई, हिंदुस्तान में भी चालू होने वाला है। आप बताओ, मोदी जी जो मशरूम खाते हैं, उनके पिताजी ने खेत बेच के लाया था, जो पचासी हज़ार करोड़ के विशेष विमान में चल रहे, क्या उनके पिताजी ने लाया था? जो भाजपा के तमाम नेता और मंत्री ले रहे, हम दे रहे।
वो तो देश के लिए है ना पिचासी हज़ार।
आप लोग एक आतंकवादी से गए गुजरे हो, आतंकवादी एक जगह बम फोड़ सकता, सवाल नहीं पूछ रहे, सवाल पूछने की आपकी औकात नहीं है, सवाल पूछो।
सवाल पूछो तो आतंकवादी बता रहे हैं आप। ज्ञानवापी मस्जिद मुद्दा नहीं है।
अरे सवाल सुनो तो ठीक है।
ज्ञानवापी मस्जिद मुद्दा नहीं है। आपसे सवाल पूछो मुद्दा है या नहीं है?
ज्ञानवापी मस्जिद में जो फवारा मिला, अरे सुन तो लो मैं क्या कहूँ,
मुद्दा है या नहीं?
वो तो शिवलिंग है।
मतलब आप पुष्टि करते हैं वो फुब्बारा है।
अरे अरे मैं क्या पूछ रहा हूँ, सुन तो लो, किस चीज़ का बना हुआ है वो, किस चीज़ का बना है, फिर वो पूछ रहा हूँ किस चीज़ का बना है,
हाँ हाँ बताइए। हाँ। अभी उसने
कंक्रीट का कंक्रीट का।
हैं? कंक्रीट किसको बोलते,
अरे पत्थर और सीमेंट मिला के बनता है और क्या है?
हो गया ना,
हाँ।
हाँ।
बस।
क्या बस जवाब दीजिए ना।
आप, आपको आपके धर्म का वास्ता, आपको आपके माँ बाप का वास्ता, पोर्टलैंड सीमेंट, जो सीमेंट से कंक्रीट आप बनाने की बात कहते, ये 1824 में आविष्कार हुआ था सीमेंट का।
हाँ। हाँ। हम्म। अच्छा। हम्म।
मतलब साफ है, समझिए, 1707 में औरंगजेब की मृत्यु हुई थी
अच्छा। हम्म। हम्म।
हम्म।
और 1824 में सीमेंट बना था।
हम्म।
इसका मतलब है कि वो फवारा है और ठोस पत्थर का।
हिंदू पक्ष कह रहा है कि बाबा मिल गए आप कह रहे हैं फुब्बारा है।
हम कौन पक्ष हैं?
हम कौन पक्ष हैं? अब बताओ ना।
आप बताओ ना कौन सा पक्ष है?
आप बताए ना तिलक धार तिलक लगा रखा है।
हंस के बोले नारी या चारों काम बिगाड़ी, वही वाला बात करने चल दिए हैं। आपको आपको भी क्या अंजना कश्यप की तरह अपनी पति को सीबीसी में चेयरमैन बनाना है?
कहना क्या चाह रहे हैं आप?
हैं?
कहना क्या चाहते हैं?
लबराई कर ऐसे नहीं पहले बात। हम क्या कह रहे हैं, ठोस पत्थर में पानी के फव्वारे बन सकते हैं क्या? और पानी का फव्वारा रिपेयर होके हो सकता है। जब 1824 में पोर्टलैंड सीमेंट का आविष्कार हुआ तो सत्रह सात में जब औरंगजेब मर गया तो ये क्या इशू है भाई? अरे अरे सुन तो लो, अरे कौन सा सिलेबस पढ़ा रहे हो?
आज भारत में दिखाया तो जा रहा है कि उसके साथ छेड़छाड़ की जा रही है।
सुनो सुनो सुनो, कभी हिजाब का मुद्दा, कभी लाउड स्पीकर का मुद्दा, कभी हनुमान चालीसा का मुद्दा, आप सभी यहाँ पर हो। हनुमान चालीसा में कितने चालीसा क्यों कहा जाता है बताओ? अरे पूछ रहा हूँ ना,
हमने तो नहीं पढ़ा ना जाके जो पढ़ रहे उनको।
तो काहे अगला सवाल पूछते हो? काहे ला पत्रकार टल टलते
नहीं
अरे आगरा किला में आगरा किला में ठाकुर की मूर्ति मिल रही है।
हो? अरे भाई सुनना रे, अरे बेशर्मो सत्ता के दलालो भरबो, मैं पूछता हूँ चालीसा नाम क्यों पड़ा?
आगरा किला में ठाकुर जी की मंदिर।
मैं पूछ रहा हूँ चालीसा नाम क्यों पड़ा, क्यों पड़ा?
वो तो आप बताएँगे आप हिंदू पक्ष है।
है ना? आ तुम यहाँ खाली मुझे लगाओ ऐसे ऐसे ठुमका लगाओ मोदी जी के रोटी खा के कुत्ता की तरह पूछ हिलाओ, फिर सवाल पूछो, सवाल पूछो ना कि चाइना ने पुल कैसे बनाया है, पूछने की औकात?
सवाल पूछो तो कहते हो मुजरा गाओ। आपसे सवाल पूछा ना
जब मोदी जी कह रहे
अरे भैया मैं
आप किस पक्ष के साथ
कोई घुसा ही नहीं
पूछता हूँ, आपकी औकात है ये पूछने की?
पत्रकार से कह रहे हैं औकात। आप पत्रकार से कह रहे हैं औकात है या नहीं है?
हिंदुस्तान औकात है? अरे पत्रकार हो तो भगवान के भाई हो, आप लोग गैंगस्टर हो, आतंकवादी हो, आप सवाल नहीं पूछते मोदी जी से कि हिंदुस्तान जिंक कैसे बिका, आप सवाल नहीं पूछते।
आप पत्रकार से आप पत्रकार से ऐसे बात पत्रकार से ऐसे बात करेंगे। अब मोदी जी जहाँ जाते हैं डंका बजता जापान गए तो हैं आपको नहीं पता।
जाओ ना, बजे ना क्या जमान के, अरे सुन ही नहीं रहे।
जापान का छोटा बच्चा हिंदी में बात कर रहा है गर्व की बात है ये।
ये घर में जो ये मदारी का खेल खेलते हो ना आप लोग, आ किराए का ऑडियंस, किराए का, सुन तो लो, डांस मत करो अब, डांस करने में अच्छे नहीं लगते।
और आप यहाँ डांस करके दिखाएँ। आप करके दिखा रहे थे अभी।
सुन लो, मैं जो कह रहा हूँ, देश की इतनी दुर्दशा क्यों हुई?
हाँ। हाँ।
जब सीनियर सिटीजन के पैसों से इतने करोड़ों हजारों करोड़ रुपए की बचत हुई, जो ट्रेन के टिकटों में दाम बढ़ा दिए गए, जो महंगाई बढ़ाई गई, देश में सब कुछ ईमानदारी से चल रहा है, तो वो सब पैसे कहाँ जा रहे हैं?
सवाल है ना आप।
ये धरती लील रही है, आसमान लील रहा है। आप वो बात नहीं, कौन सा विकास हुआ?
विकास में लग रहे हैं।
यही कि भारतीय रेल बेच दिया गया, विकास है ये।
विकास में लग रहे हैं पैसा। अब जो चीज़ खाते
एल आई सी बेच दी गई, ये विकास है। ये हिंदुस्तान जिंक बेच दिया गया, ये विकास है। आप उस पर नागिन डांस कर रहे थे आप आर्यन खान के मामले पर, और आर्यन खान बरी हुआ, केपी गोसावी और भानुशाली सब मिलकर उसको फंसाने की कोशिश की कोडियल क्रूज जहाज के मामले में। आप उस पर नहीं बात करते, आप उस पर बात नहीं करते कि अडानी के पोर्ट पर हेरोइन का पकड़ा जाना, आप नहीं बात करते कि वही गुजरात जो देश को दिशा दिया, जो देश को गढ़ने का काम किया, जो देश को निर्माण किया, उसी गुजरात को सरदार पटेल और महात्मा गांधी के गुजरात को सिर्फ़ मोदी और शाह की जोड़ी लगातार बदनाम क्यों कर रही है? आप बात नहीं करते। ज्ञानवापी में क्या है ये आपको पता है, लेकिन पुलवामा में 300 किलो आरडीएक्स किसका था, 50 किलो जेलेटिन किसका था, वो कार किसकी थी, उसका पता आपसे नहीं चलता है। ये आपके औकात के बाहर की बात है। आज भी उन शहीद परिवारों के लोग की पेंशन वाजपेयी सरकार में जब बंद हो गई थी तो आप समझो उन लोगों के घर पर चलाना, कोई दूध बेच रहा है, कोई सब्जी बेच रहा है, भारत माँ की सेवा करने वाले लोग के परिवारों की स्थिति ऐसी है, वो सवाल आप नहीं पूछोगे। सवाल क्या पूछोगे? वहाँ ये हुआ, वहाँ ये हो रहा है। अरे बोलने में और करने में फ़र्क है ना। उन्होंने तो बोला था बुलेट ट्रेन चलाएंगे, साधारण ट्रेन इनकी चलाने की औकात नहीं है। आप उस पर सवाल पूछो ना।
मौका
क्या मैंने आपको साफ शब्दों में बोला, ये दो मिनट का काम है कि शिवलिंग है कि फव्वारा है।
हाँ।
सभी पक्षों के लोगों को बैठकर अगर वो सीमेंट का बनाना बना हुआ है तो वो शिवलिंग नहीं है, अगर वो पत्थर का बना हुआ है तो शिवलिंग है। अब सवाल उठता है कि एरोलॉजिकल डिपार्टमेंट, इतिहासकार के साथ साथ धर्म गुरुओं को एक साथ बिठा के क्लियर कर लेना चाहिए। इस धर्म की आड़ में आप भारत को गर्त में ढकेल रहे हैं, ये चीज़ बर्दाश्त नहीं है। और सुनिए, हकला मत बनो, हकलाओ मत। हम समझ रहे हैं कि बिल्ली की तरह रास्ता काट रहे हो, क्योंकि पैसा मिला हुआ है, और नहीं ये करोगे तो पैसा मिलेगा नहीं, वापस ले लेगा और उल्टा ईडी का झापा मार देगा।
सवाल पूछे तो पैसा मिला। आपको आंसर देने के पैसे मिले हैं क्या?
मैं सुन तो लो, हम तो भारत के नागरिक हैं, इसलिए सवाल पूछना खल है ना।
जब हमें सवाल करने के मिले तो आप भा, उसी भारत के नागरिक हम भी हैं सवाल पूछना हमारा हक है।
खाओ अपने माँ की बाप की कसम की मोदी जी अच्छा कर रहा है, बता दो आज भारत के नागरिक हो, खाओ भारत माँ की कसम।
अब जो अच्छे काम
अरे फिर वही बात, खाओ भारत की मिट्टी छू कर कसम।
पंकज जी
पत्रकारिता करते हो आप, भारत की मिट्टी को छू कर कसम खाओ।
अरे बीस गुरु देख रहे हो पूरा विदेश में डंका बज रहा है।
अरे इस, इस मिट्टी को लो, इस मिट्टी की कसम खाओ।
विदेश की डंका बज
अरे
क्या कर रहे हैं
रहा है।
दलालो भरवो कसम खाओ इस भारत की मिट्टी का, खाओ कि हम देश के प्रति सच बोलेंगे।
आप ये? क्या कर रहे हैं आप ये? आप ये क्या कर रहे हैं?
देश में जो सरकार है, मौजूदा सरकार ईमानदारी सरकार है, खाओ कसम।
अब पंकज पंकज जी जो
रखो ना हाथ इस पर रख लो ना। अरे शर्म क्यों आ रहा है, क्यों दांते फाड़ रही हो? आते रखो ना, ये भारत की मिट्टी है।
पंकज जी जो अच्छे
अरे इसको ऐसे लगाओ अपने सीने से, माथे से, ये मिट्टी है भारत की, इसी मिट्टी में दफन होना है।
क्या कर रहे हैं पंकज जी?
अरे बेशर्मी की हद छोड़ो, नाचना तमाशा करना बंद करो, खाओ मिट्टी की कसम।
सवाल आप कैसी बात कर
सवाल नहीं, सवाल पूछो कि देश बेचना उचित है।
आप बात सुनेंगे आप बात सुनेंगे।
जो हम आपकी बात क्यों सुनेंगे? आपको पैसा मिला है सुनाने की, हमको नहीं मिला है। हम लोग ये मिट्टी की कसम खाओ।
अरे हिंदू विरोधी कैसे
आप क्या बात कर रहे हैं?
अरे आप आप सभी दलालों को खुला चैलेंज है, किस भारत माँ की मिट्टी का कसम खा के बताओ
अरे हिंदू विरोधी।
जो अच्छे काम किए हैं उनके बारे में बताएँगे ना।
कि जो सरकार बैठी है वो बिल्कुल सही है।
पंकज जी जो अच्छे काम किए उनके बारे में बताएँगे।
बता दो ना अच्छा काम। लो मिट्टी पर हाथ रख के कसम खा लो ना, खाओ ना आप भी मोदी जी की तरह सौगंध इस मिट्टी की, देत दुतने नहीं दूंगा, देत बिकने नहीं दूंगा।
सौगंध इस देश की मिट्टी की।